जय श्री कृष्णा, मेरी प्यारी सी फैमिली, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ कि आप सब स्वस्थ होंगे। आज tipsworld पर मैं लेकर आई हूँ mango से बनी एकदम मज़ेदार recipe. ये आसान सी recipe आपको कैसी लगी आप लाइक और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो चलिए आपको दिखाती हूँ कि इसको मैंने कैसे बनाया है और इसके लिए मुझे किन किन चीज़ों की ज़रूरत पड़ी है। सबसे पहले आप एक कप सूजी ले लीजिए। ये recipe मैंने चार लोगों के हिसाब से बनाई है। आप इसकी मात्रा को अपने हिसाब से कम या ज़्यादा भी कर सकते हैं। इसके बाद तीन बटा चार कप चीनी ले लीजिए। सब मात्रा आप इतनी ही रखिएगा ताकि एकदम परफेक्ट recipe बनकर तैयार हो जाए। अब एक मिक्सी का जार ले लीजिए, उसमें सूजी और चीनी दोनों को मिक्स कीजिए और बिल्कुल महीन पीस लीजिए। अब जब ये पीस कर बिल्कुल तैयार हो गई है तब आपको एक बड़ा बाउल लेना है। अब इस बड़े बाउल में आप इसे निकाल लीजिए और इसमें चौथाई छोटे चम्मच इलायची पाउडर डालकर इसको भी आप मिक्स कर लीजिए। जब ये पूरी तरीके से मिक्स हो जाए तब मैंने एक आम ले लिया है, इसको छील कर छोटे टुकड़ों में मैंने काट लिया है और मिक्सी में डालकर इसको पीस लिया है। अब जब आम का पल्प पूरी तरह से पीस कर तैयार हो जाएगा तब आप इसको सूजी और चीनी वाले बाउल में डालकर मिक्स कर लीजिए। इस बात का ध्यान रखिएगा कि इसमें बिल्कुल भी गांठें ना पड़ें, इसलिए इसको धीमे हाथ से चलाते हुए मिक्स कीजिएगा। जब ये पूरी तरह से मिक्स हो जाएगा तब ये बिल्कुल थिक सा हो जाएगा। इसमें आप पानी बिल्कुल भी मत मिलाइएगा, ये आसानी से बैटर बनकर तैयार हो जाता है। इसको थिक ही रखिएगा। अब इसमें आप तीन चम्मच पिघला हुआ बटर मिला दीजिए और इसको हल्के हाथ से आप मिक्स कर लीजिए। अब जब ये मिक्स हो जाए तो इसमें आप एक छोटी चम्मच बेकिंग पाउडर, आधा छोटा चम्मच सोडा मिला दीजिएगा। यहाँ पर मैंने सात से आठ बादाम, सात से आठ काजू और एक चम्मच मगज लिया है। इन सबको मैंने बारीक बारीक काट लिया है। अब एक कंटेनर को ग्रीस कर लीजिए, उसमें सूजी और आम वाला मिश्रण पूरा पोर कर दीजिए और ऊपर से कटे हुए ड्राई fruits इसमें छिड़क दीजिए। अब एक स्टीमर में इसको आप भाप में बीस से पच्चीस मिनट तक पका लीजिए। आप चाहें तो इसको माइक्रोवेव में भी पका सकते हैं। अब जब ये बिल्कुल बनकर तैयार हो गया है तब आप इसको ठंडा होने के बाद कंटेनर से निकाल लीजिए और इसको काट कर आप सर्व कीजिए। ऐसी ही आसान और टेस्टी सी recipe देखने के लिए आप हमेशा tipsworld चैनल से जुड़े रहिए। लाइक और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि ये recipe आपको कैसी लगी। तो चलिए मिलती हूँ कल आप सबसे एक नई और आसान सी recipe के साथ। तब तक आप लोग अपना ध्यान रखिएगा। मेरी तरफ से आप सभी लोगों को जय श्री कृष्णा।